नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है एक सितंबर, दिन शुक्रवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के तहत फोटोग्राफी videography प्रतियोगिता का आयोजन। आज से बदलने वाले हैं कई जरूरी नियम। मुंबई में इंडिया गठबंधन की पहले दिन की बैठक खत्म। ISRO ने Aditya-L1 सौर मिशन का लॉन्च रिहर्सल किया पूरा। इंडिया और पाकिस्तान के बीच होने वाले मैच पर मंडरा रहा है खतरा। अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। केंद्रीय भंडारण निगम में एक सौ अठहत्तर पदों पर भर्ती। केंद्र सरकार के उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के केंद्रीय भंडारण निगम में एक सौ अठहत्तर पदों पर भर्ती निकाली गई है, जिसमें assistant engineer, accountant, superintendent, junior technical assistant समेत कई पद शामिल है। इच्छुक और योग्य अभ्यर्थी जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह आधिकारिक website W W W dot C E W A C O R dot N I C dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख चौबीस सितंबर दो हज़ार तेईस तक निर्धारित की गई है। वहीं अगर हम इसके लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो विभिन्न पदों के लिए विभिन्न योग्यताएं निर्धारित की गई है। ऐसे में अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि वह आधिकारिक वेबसाइट पर जारी किए गए नोटिफिकेशन को एक बार जरूर देख लें। मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के तहत फोटोग्राफी videography प्रतियोगिता का आयोजन। बिहार सरकार के मुख्यमंत्री उद्यमी योजना startup policy PMFME district innovation handlooms khadi उद्योगों को प्रोत्साहित करने और उनकी कहानी सभी तक पहुंचाने के लिए फोटोग्राफी videography प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है। बता दें कि इस प्रतियोगिता की शुरुआत 28 अगस्त 2023 से हो चुकी है। वहीं इसकी अंतिम तिथि 10 सितंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इस प्रतियोगिता के तहत सबसे पहले प्रतिभागी को अपने यूनिट का फोटो और वीडियो बनाना होगा और फिर उसे उद्योग विभाग को contest dot industries at the rate Gmail dot com पर भेजना होगा। इस प्रतियोगिता में भाग लेने वाले प्रतिभागी को पहले पुरस्कार के रूप में एक लाख रुपए दिए जाएंगे, तो वहीं दूसरे पुरस्कार के रूप में पचास हजार, तीसरे पुरस्कार के रूप में पच्चीस हजार रुपए और पांच अन्य पुरस्कारों के रूप में प्रत्येक प्रतिभागी को दस दस हजार रुपए दिए जाएंगे। आज से बदलने वाले हैं कई जरूरी नियम। आज से सितंबर महीने की शुरुआत हो चुकी है और हर महीने की तरह इस महीने की पहली तारीख को भी कई जरूरी नियम में बदलाव किए गए हैं, जिनका सीधा असर आपके जेब पर पड़ सकता है। बता दें कि आज देश में तेल और गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियां गैस की कीमतों में बदलाव करती है। इसके अलावा एयर फ्यूल के दाम में भी बदलाव किया जाता है। आज से मार्केट रेगुलेटर सेबी के द्वारा आरंभिक सार्वजनिक निर्गम यानी आईपीओ बंद होने के बाद शेयर बाजार में कंपनी के स्टॉक की लिस्टिंग होने की समय सीमा घटाकर आधी यानी तीन दिन कर दी गई है। एक्सिस बैंक की वेबसाइट पर शेयर की गई जानकारी के मुताबिक मैग्नस क्रेडिट कार्ड यूज करने वाले उपभोक्ताओं को ट्रांजैक्शन करने पर स्पेशल डिस्काउंट का लाभ नहीं मिल पाएगा और इसके साथ ही नए कार्ड धारकों को सालाना फीस भी देनी होगी। आज से रेंट फ्री होम का वैल्यूएशन करने के लिए सीबीडीटी ने अनुलाभ मूल्यांकन की सीमा कम कर दी है, जिसका मतलब है कि अब सैलरी में कम टैक्स कटौती होगी।
जिससे महीने में ज्यादा टेक होम सैलरी मिलेगी। अगर आप अपना आधार मुफ्त में अपडेट कराना चाहते हैं तो आपको यह काम हर हाल में 14 सितंबर 2023 तक निपटा लेना चाहिए। वहीं अगर आपने डीमैट खाते में नॉमिनेशन की प्रक्रिया को पूरा नहीं किया है तो यह काम भी आपको 30 सितंबर 2023 से पहले पूरी कर लेनी चाहिए। अगर आप एसबीआई के बी केयर स्कीम में निवेश करना चाहते हैं तो इस खास स्कीम में निवेश करने की डेडलाइन 30 सितंबर 2023 को समाप्त हो रही है। पैन और आधार लिंक 31 सितंबर 2023 तक करवाया जा सकता है। इसके बाद ऐसा न करवाने वाले व्यक्ति को पैन कार्ड निष्क्रिय हो जाएगा। आईडीबीआई बैंक की अमृत महोत्सव एफडी योजना में निवेश की समय सीमा भी 30 सितंबर 2023 को समाप्त हो रही है। कर निर्धारण वर्ष 2024-25 के लिए एडवांस टैक्स की दूसरी किस्त का भुगतान करने की आखिरी तारीख 15 सितंबर है। ISRO ने Aditya-L1 सौर मिशन का लॉन्च रिहर्सल किया पूरा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि ISRO के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Aditya-L1 मिशन का लॉन्च रिहर्सल और रॉकेट की आंतरिक जांच पूरी हो चुकी है। अब इस अंतरिक्ष यान को 2 सितंबर को सुबह 11:50 बजे श्रीहरिकोटा स्पेस पोर्ट से लॉन्च किया जाना है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सूर्य के ऑब्जर्वेशन के लिए ISRO द्वारा लॉन्च किया जाने वाला यह पहला समर्पित भारतीय अंतरिक्ष मिशन होगा, जो कि भारतीय वेधशाला PSLV C सत्तावन रॉकेट द्वारा लॉन्च किया जाएगा। इसको लेकर ISRO के द्वारा सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर करके जानकारी दी गई है कि प्रक्षेपण की तैयारी प्रगति पर है। लॉन्च रिहर्सल और वाहन की आंतरिक जांच पूरी हो चुकी है। Aditya-L1 मिशन का उद्देश्य एल के चारों ओर की कक्षा से सूर्य का अध्ययन करना है। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Anuradha Prasad के बारे में। Anuradha Prasad बेबाक, तेज तरार पत्रकार और कुशल उद्यमी हैं। Anuradha Prasad ने पत्रकारिता की शुरुआत मनी मैटर्स नामक मैगजीन से की। उन्होंने मीडिया के सभी वर्गों में लेखन, निर्माण और अक्सर ऑन और ऑफ स्क्रीन दोनों में काम किया है। बाद में इन्होंने प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया यानी पीटीआई का टीवी डिवीजन ज्वाइन किया। पी उन्नीस सौ तिरानवे में उन्होंने चालीस हजार रुपए के कुल निवेश के साथ नई दिल्ली में दो बेडरूम के अपार्टमेंट में अपना खुद का production house bag films and media limited स्थापित किया। टीआईटीवी के बाद ऑब्जर्वर चैनल में बतौर रिपोर्टर रही। वह स्टार प्लस पर पोल खोल कुमकुम और खुलजा सिमसिम, स्टार न्यूज पर रेड अलर्ट और सनसनी, जूम पर हर दिल जो लव करेगा, स्टार वन पर सिद्धांत, दूरदर्शन पर रोजाना और खबरें बॉलीवुड की जैसे उल्लेखनीय कामों के लिए जानी जाती है। उन्होंने अम्ब्रेला ब्रांड ब्रॉडकास्ट 24 के तहत कई चैनल लॉन्च किए। उनका अगला उद्यम यानी न्यूज 24 भी बहुत लोकप्रिय हुआ। बाद में उन्होंने ब्रांड के तहत ई चौबीस धमाल 24 भी लॉन्च किया गया। उनका मीडिया इंस्टीट्यूट आयु सोम्स भारत के अग्रणी मीडिया संस्थानों में शुमार हो चुका है। वह फिक्की और सीआईआई एंटरटेनमेंट की समितियों के सदस्य भी रही हैं। वह उत्तराखंड फिल्म विकास परिषद के बोर्ड में रही हैं। उन्हें इंडिया टेलीविजन डॉट कॉम द्वारा शीर्ष 20 भारतीय टेलीविजन हस्तियों और शीर्ष 50 सबसे शक्तिशाली महिलाओं में स्थान दिया गया है।
कांस्टेबल की नियुक्ति प्रक्रिया को चुनौती देने वाली याचिका खारिज। patna हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के वी चंद्रन एवं जस्टिस पार्थ सारथी की खंडपीठ के द्वारा Bihar Police एवं बिहार विशेष सशस्त्र बल में कांस्टेबल की नियुक्ति प्रक्रिया को चुनौती देने वाली एक जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए उसे खारिज कर दिया गया। इस दौरान कोर्ट की ओर से कहा गया है कि योग्यता प्राप्त करने, कट ऑफ तारीख तय करने और ऊपरी एवं न्यूनतम आयु सीमा की शर्तों को पूरा करने में कोई गड़बड़ी नहीं दिखती है। ऐसे मामलों में निर्णय लेना नियुक्ति प्राधिकारी का काम है। बता दें कि कोर्ट के द्वारा यह स्पष्ट कर दिया गया है कि यह ध्यान में रखना आवश्यक है कि राज्य नियुक्ति प्राधिकारी ऐसी शर्तों पर निर्णय लेने के लिए बेहतर स्थिति में है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 1 अगस्त 2022 को जारी योग्यता शर्त और आयु सीमा के आधार पर अधिसूचना को चुनौती दी गई थी और कहा गया था कि कट ऑफ तिथि में उन उम्मीदवारों को शामिल नहीं किया गया है जिन्होंने शैक्षणिक वर्ष 2022-23 के दौरान अपने इंटरमीडिएट पाठ्यक्रम पूरे किए हैं। याचिकाकर्ता की ओर से दावा किया गया था कि यह शर्त सार्वजनिक रोजगार में बाधा डालती है। ration card बनवाने हेतु जरूरी हैं ये आवश्यक दस्तावेज। अगर आप भी ration card बनवाना चाहते हैं तो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि ration card बनवाने हेतु कोई भी पात्र परिवार व्यक्ति कभी भी आवेदन कर सकता है। हालांकि इसके लिए आवेदक के पास कुछ दस्तावेजों का होना अनिवार्य है, जिसमें परिवार के सभी सदस्यों के आधार कार्ड की छाया प्रति, संपूर्ण परिवार का 3 फोटोग्राफ, आवासीय प्रमाण पत्र, खाताधारी एवं बैंक का नाम, खाता खाता संख्या एवं आईएफएससी कोड का नंबर और बैंक पासबुक के पहले पेज की छाया प्रति शामिल है। मालूम हो कि ration card बनवाने हेतु अनुमंडल एवं प्रखंड कार्यालय की आरटीपीएस काउंटर पर आवेदक संपर्क कर सकते हैं। वहीं ऑनलाइन आवेदन हेतु H T T P S colon slash slash R C online dot Bihar dot G O V dot in पर विजिट किया जा सकता है। इसके अलावा टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच छः एक नौ चार या एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच एक नौ छः सात पर संपर्क कर सकते हैं। मूलभूत सुविधाओं से लैस हो रहा है Desh Ratna Dr Rajendra Prasad का पैतृक आवास। गणतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति Desh Ratna Dr Rajendra Prasad का पैतृक आवास अब काफी लंबे अरसे के बाद मूलभूत सुविधाओं से लैस हो रहा है। बता दें कि यहाँ पेयजल, शौचालय, बिजली, पाथवे, गार्डन के साथ साथ पेंटिंग और जीर्णोद्धार का काम शुरू होना शुरू हो गया है। Desh Ratna Dr Rajendra Prasad के पैतृक आवास के केयरटेकर भानु प्रताप सिंह के द्वारा बताया गया है कि काफी लंबे अरसे से मूलभूत सुविधाओं को लेकर मांग की जा रही थी। इसको लेकर भारतीय पुरातत्व विभाग के अधिकारियों को लोगों के द्वारा अवगत कराया गया, जिसके बाद मूलभूत सुविधाओं को सुदृढ़ करने का कार्य शुरू हो गया है। उन्होंने बताया कि वर्तमान में यहाँ बाउंड्री वॉल, पाथवे का निर्माण, कैंपस में पौधारोपण, भवन का पेंटिंग करवाया जा चुका है और साथ ही शौचालय और पेयजल की विधि व्यवस्था कर दी गई है। बाकी बचे हुए सारे काम अगले 7 महीने के अंदर पूरे कर लिए जाएंगे। इसके बाद यहाँ आने वाले पर्यटकों को सभी प्रकार की सुविधा मिलेंगी। Bihar Police महकमे के 18,000 पुलिसकर्मियों को मिला तोहफा। बीते दिन एडीजी पुलिस मुख्यालय जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बिहार सरकार के द्वारा Bihar Police महकमे के सिपाही से लेकर इंस्पेक्टर रैंक के पुलिसकर्मी और पुलिस पदाधिकारी को उच्च पद पर पदोन्नत किया गया है। उनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इन सभी के वेतनमान में वृद्धि नहीं की गई है। बता दें कि इसको लेकर गृह विभाग के द्वारा स्वीकृति दे दी गई है।
उन्होंने बताया कि निचले रैंक के अधिकारियों का प्रभार बढ़ेगा, लेकिन उनकी सैलरी में कोई बदलाव नहीं होगा। गृह विभाग के द्वारा अठारह हजार पुलिसकर्मियों उच्चतर प्रभार की स्वीकृति दी गई है। उन्होंने कहा कि इससे राज्य सरकार के राजस्व पर बोझ नहीं बढ़ेगा। यह निर्णय कार्य हित में लिया गया है, ये कार्यकारी प्रभाव होगा। डेंगू को लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट। राज्य में डेंगू के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग अलर्ट मोड में आ गया है। इसको लेकर विभाग के द्वारा जिलों से हर रोज रिपोर्ट ली जा रही है। वेक्टर जनित रोग नियंत्रण के अपर निदेशक सह राज्य कार्यक्रम पदाधिकारी डॉक्टर अशोक कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि डेंगू से निपटने के लिए स्वास्थ्य विभाग के द्वारा राज्य की सभी जिला अस्पतालों में मच्छरदानी के साथ साथ दस बेड सुरक्षित कर दिए गए हैं। इसके अलावा राज्य के सभी जिला अस्पतालों सहित मेडिकल कॉलेज एवं अस्पतालों में डेंगू जांच संबंधित किट भी उपलब्ध करा दिया गया है। उन्होंने कहा कि राज्य स्वास्थ्य समिति व मुख्य मलेरिया कार्यालय में बनाए गए नियंत्रण कक्ष पर प्रतिनियुक्त अधिकारी व कर्मी प्रत्येक दिन राज्य के सभी जिला अस्पतालों एवं मेडिकल कॉलेज से डेंगू से संबंधित चिकित्सकीय उपचार तथा उसके समुचित प्रबंधन की जानकारी हासिल कर रहे हैं। इसके तहत डेंगू जांच किट की उपलब्धता एवं दैनिक खपत, डेंगू के संदिग्ध मरीजों की जांच, भर्ती एवं डिस्चार्ज की अधिकतम स्थिति, प्लेटलेट्स की उपलब्धता एवं दैनिक खपत की जानकारी ली जा रही है। राज्य स्वास्थ्य समिति patna में राज्य स्तर पर एक सौ चार कॉल सेंटर का नियंत्रण कक्ष स्थापित किया गया है और साथ ही मुख्य मलेरिया कार्यालय स्वास्थ्य भवन सुल्तानगंज patna में भी नियंत्रण कक्ष स्थापित किया गया है, जिसका फोन नंबर शून्य छह एक दो दो तीन सात शून्य एक तीन एक है। यह नियंत्रण कक्ष सोमवार से लेकर शनिवार तक तीन शिफ्टों में लगातार काम कर रहा है। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे कलेक्टेरिएट के बारे में। कलेक्टेरिएट गांधी मैदान के नजदीक गंगा नदी के तट पर मौजूद patna जिले के कलेक्टर का प्रशासनिक प्रधान कार्यालय है। साल दो हज़ार आठ में बिहार सरकार द्वारा कलेक्ट्रेट को विरासत भवन के रूप में सूचीबद्ध किया गया था। कलेक्टेरिएट भवन के निर्माण में डच वास्तुकला और ब्रिटिश वास्तुकला की उच्च शैली देखने को मिलती है। patna के कलेक्टेरिएट में विभिन्न तरह के सरकारी विभाग है जो पूर्णतः अस्तित्व में है। दिन के समय में कलेक्टेरिएट में आपको काफी भीड़ देखने को मिलेगी। यहाँ सरकारी तथा गैर सरकारी लोगों का आना जाना लगा रहता है। हालांकि शाम होने तक यहाँ का माहौल शांत हो जाता है। यह इमारत बारह एकड़ में है, जिसके हिस्से दो सौ पचास साल से भी ज्यादा पुराने हैं। इसमें ऊंची छत, बड़े दरवाजे और लटकते हुए झूमर हैं। यातायात नियमों के उल्लंघन पर जारी चालान राज्य परिवहन आयुक्त कर सकेंगे निरस्त। यातायात नियमों के उल्लंघन पर जारी चालान को निरस्त करने का अधिकार राज्य परिवहन आयुक्त के पास होगा। हालांकि इसके लिए संबंधित जिलों के ट्रैफिक एसपी या एसपी की जांच रिपोर्ट आवश्यक होगी। बता दें कि यातायात नियमों के उल्लंघन पर जारी चालान में किसी प्रकार की कोई गलती को दूर करने के लिए परिवहन विभाग के द्वारा मानक संचालन प्रक्रिया तैयार की गई है, जो कि हस्त संचालित मिशन से जारी चालान के लिए लागू होगी। मालूम हो कि मुख्य विभाग के द्वारा चालान में संशोधन के लिए फॉर्म ए, जबकि चालान निरस्त करने के लिए फॉर्म बी जारी किया गया है। चालान में संशोधन के लिए चालानकर्ता पदाधिकारी द्वारा स्पष्ट कारण बताना होगा।
उनके द्वारा जिला परिवहन पदाधिकारी को फॉर्म ए में लिखित सूचना आवश्यक कागजातों के साथ अपने नियंत्रित पदाधिकारी ट्रैफिक एसपी एसपी के माध्यम से स्पष्ट मंतव्य अनुशंसा सहित उपलब्ध कराई जाएगी। इसके बाद जिला परिवहन पदाधिकारी संतुष्ट होने पर आगे की कार्यवाही करेंगे। वहीं वहीं चालान निरस्त करने को लेकर जिला परिवहन पदाधिकारी को फॉर्म बी में लिखित सूचना आवश्यक कागजातों के साथ अपने निरीक्षी पदाधिकारी ट्रैफिक एसपी के माध्यम से स्पष्ट मंतव्य अनुशंसा सहित उपलब्ध कराई जाएगी। इसके बाद कारण से संतुष्ट होने पर राज्य परिवहन आयुक्त द्वारा चालान निरस्त करने की कार्यवाही की जाएगी। साठ लाख का विदेशी शराब बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही। बता दें कि ताजा मामला बिहार के muzaffarpur जिले के दिघड़ा चौक के पास स्थित एक गोदाम का है, जहाँ muzaffarpur पुलिस और मद्य निषेध विभाग की टीम के द्वारा संयुक्त रूप से कार्रवाई करते हुए एक ट्रक और दो पिकअप से तकरीबन साठ लाख रुपए का विदेशी शराब बरामद किया गया है। इसके साथ ही इस मामले में टीम के द्वारा दो तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिससे फिलहाल पूछताछ की जा रही है। बता दें कि बरामद शराब की मात्रा तकरीबन चौवन सौ लीटर है। इस बात की जानकारी एएसपी टाउन अवधेश दीक्षित के द्वारा दी गई है। बिहार का लड़का सारे गामा पा शो में बिखेरेगा जलवा। आज के दौर में बिहार के युवक युवती भी किसी क्षेत्र में पीछे नहीं है। इसी कड़ी में बिहार के अति नक्सल प्रभावित क्षेत्र में गिनती होने वाले इमामगंज प्रखंड के एक छोटे से गांव शिवा बतेसा से निकलकर 18 साल का एक लड़का जिसका नाम कैफ खान है, उसका चयन सारे गामापा के टॉप 30 में हो चुका है। ऐसे में आने वाले दिनों में वह जमकर इस शो में धमाल मचाने वाले हैं। इससे पहले कैफ खान के द्वारा 2017 में जी टीवी का शो लिटिल चैंप में टॉप 40 में जगह बनाई गई थी। उसके बाद फिर इनका चयन 2019 में सारे गामापा जी गंगा में हुआ, जहां उन्होंने दूसरा स्थान प्राप्त किया। उसके बाद इन्हें कई बड़े शो में गाने गाने का अवसर मिला। लोकल 18 से हुए साक्षात्कार में कैफ खान के द्वारा बताया गया कि गाने के दौरान शो के जज काफी खुश दिखाई दे रहे थे। उन्होंने बोला कि आपका टोन, गाने का थ्रो बहुत बढ़िया है। बिहार में बारिश को लेकर कोई चेतावनी जारी नहीं। बीते कुछ दिनों से बिहार में हो रही बारिश से लोगों को गर्मी से काफी राहत मिली थी। वहीं एक बार फिर से राज्य में गर्मी का सिलसिला शुरू हो गया है। बता दें कि आईएमडी बिहार के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार आज यानी कि एक सितंबर को लेकर बारिश के लिए कोई अलर्ट जारी नहीं किया गया है। वहीं अगर कल यानी कि दो सितंबर के मौसम की बात करें तो विभाग के अनुसार कल के लिए भी बारिश को लेकर कोई अलर्ट जारी नहीं किया गया। लेकिन तीन सितंबर को लेकर राज्य के दक्षिण पश्चिम, दक्षिण मध्य, उत्तर पश्चिम और उत्तर मध्य भागों के जिलों के एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना जताई गई है। इसके अलावा चार सितंबर को राज्य के दक्षिण और उत्तर पूर्व भागों के जिलों के एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघ गर्जन होने की संभावना जताई गई है। राजेंद्र नगर टर्मिनल बना बिहार का पहला eat right station. Food safety and standard authority of India के द्वारा बिहार की राजधानी patna स्थित राजेंद्र नगर टर्मिनल को राज्य का प्रथम ईट राइट स्टेशन का प्रमाण पत्र दिया गया है। यानी कि स्टेशन यात्रियों को उच्च गुणवत्ता युक्त खान पान सेवा मुहैया कराने के लिए प्रतिबद्ध है। मालूम हो कि प्रमाणन के पूर्व एफएसएसआई एक्ट के मानकों के अनुसार निर्धारित मानकों के पालन करने से जुड़े संपूर्ण स्टेशन की खाद्य गुणवत्ता का परीक्षण किया गया था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह प्रमाणन उन रेलवे स्टेशन को ही प्रदान किया जाता है जो यात्रियों को उच्च गुणवत्ता युक्त पौष्टिक खाद्य आहार प्रदान करने में खाद्य सुरक्षा कानून द्वारा निर्धारित मानक स्तर को पूरा करते हैं। इनमें कैंटीन एवं स्टोर संचालकों का खाना बनाने, उसके बेहतर रखरखाव, यात्रियों को भोजन परोसने आदि का अद्यतन तरीका शामिल है। ऐसे में बिहार के patna स्थित राजेंद्र नगर टर्मिनल में भी यात्रियों के खाने पीने का अच्छा इंतजाम रहता है और साथ ही यहाँ साफ सफाई और गुणवत्ता का भी ध्यान दिया जाता है। मुंबई में इंडिया गठबंधन की पहले दिन की बैठक खत्म। मुंबई में इंडिया गठबंधन के पहले दिन की बैठक यानी कि बीते दिन की बैठक खत्म हो चुकी है। ऐसे में मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार बीते दिन हुई अनौपचारिक बैठक में सीट शेयरिंग को लेकर चर्चा की गई और सुझाव दिया गया कि सीट शेयरिंग की प्रक्रिया तीस सितंबर तक पूरी कर ली जाए। बता दें कि बीते दिन हो रही इस बैठक का वीडियो कांग्रेस के द्वारा शेयर भी किया गया था। इस बैठक में कुल अट्ठाईस दलों ने हिस्सा लिया है। वहीं आज यानी कि एक सितंबर को इंडिया गठबंधन की दूसरे दिन की बैठक होने वाली है, जिसकी शुरुआत दस पंद्रह बजे सुबह ग्रुप फोटो सेशन से होगी। इसके बाद सुबह साढ़े दस बजे से दोपहर दो बजे तक लोगों का अनावरण और इंडिया गठबंधन की बैठक होगी। दोपहर दो बजे एमसीसी और एमआरसी की तरफ से लंच आयोजित किया जाएगा और फिर दोपहर साढ़े तीन बजे इंडिया गठबंधन की ओर से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित किया जाएगा। सम्राट चौधरी ने अपनी टीम को दिया अंतिम रूप। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा बिहार बीजेपी की पूरी टीम की अंतिम सूची प्रकाशित कर दी गई है, जिसके अंतर्गत अति पिछड़ा समुदाय से आने वाले नेता भीम सिंह को प्रदेश पदाधिकारी का प्रभारी बनाया गया है। वहीं युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष पद पर भारतेंदु मिश्र की नियुक्ति की गई है, जबकि दुर्गेश सिंह प्रभारी होंगे। महिला मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर धर्मशिला गुप्ता की नियुक्ति की गई है। किसान मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर मनोज कुमार सिंह की, ओबीसी मोर्चा के अध्यक्ष के रूप में बलराम मंडल की, अनुसूचित जाति मोर्चा के अध्यक्ष के तौर पर लखेंद्र पासवान की, अनुसूचित जनजाति मोर्चा के अध्यक्ष के तौर पर शैलेंद्र गढ़वाल की, अल्पसंख्यक मोर्चा के अध्यक्ष के तौर पर कमरू जमा की नियुक्ति की गई है। वहीं मीडिया प्रभारी का काम मनोज शर्मा और मोहम्मद दानिश इकबाल को दिया गया है। इसके अलावा इसमें सह प्रभारी के रूप में सुनील सेवक, अमित प्रकाश समेत कई नाम शामिल है। प्रोटोकॉल प्रभारी के रूप में राजीव मिश्रा की नियुक्ति की गई है। इसके अलावा उत्तर बिहार के संयोजक पद पर राजेंद्र गुप्ता और सह संयोजक पद पर घनश्याम ठाकुर नियुक्त किए गए हैं। जीतन राम मांझी की पार्टी हमने की बिहार इकाई भंग। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी की पार्टी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा यानी कि हम के द्वारा बीते दिन बिहार प्रदेश की इकाई को भंग कर दिया गया। इसके साथ ही पार्टी की ओर से समर्थकों को एक बड़ा संदेश देने के लिए पार्टी के राष्ट्रीय प्रधान महासचिव सह प्रवक्ता राजेश कुमार पांडे के द्वारा पत्र जारी किया गया, जिसमें जानकारी दी गई है कि प्रदेश की इकाई को भंग किया जा रहा है। जल्द ही दल हित में नई इकाई का गठन किया जाएगा। ऐसे में नई इकाई का गठन होने तक सभी पदाधिकारी पहले की तरह ही कार्य करते रहेंगे। बता दें कि प्रदेश इकाई का भंग होना पार्टी के कार्यकर्ताओं और समर्थकों के लिए बड़ी तैयारी का बड़ा संदेश माना जा रहा है।
इंडिया और पाकिस्तान के बीच होने वाले मैच पर मंडरा रहा है खतरा। एशिया कप 2023 में भारत और पाकिस्तान के बीच 2 सितंबर को मुकाबला खेला जाना है। ऐसे में इस मैच को लेकर फैंस काफी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अब भारत और पाक के बीच होने वाले इस मैच पर खतरा मंडराने लगा है। दरअसल श्रीलंका के पल्ले केल अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में खेले जाने वाले इस हाई वोल्टेज महामुकाबले में बारिश का खतरा मंडरा रहा है। मौसम विभाग के अनुसार कैंडी में भारत पाक मैच में अस्सी फीसदी बारिश होने की संभावना है और बिजली गिरने की भी संभावना जताई गई है। इसके साथ ही मौसम उमस भरा रहेगा। वहीं अगर हम कैंडी के तापमान की बात करें तो तापमान बाईस डिग्री से सत्ताईस डिग्री सेल्सियस तक रहने की उम्मीद है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भारत और पाकिस्तान की टीम वनडे फॉर्मेट में चार साल बाद एक दूसरे का सामना करने वाली है। साल दो हज़ार उन्नीस में मैनचेस्टर में विश्व कप के दौरान इन दोनों टीमों के बीच भिड़ंत हुई थी। इसके बाद टी ट्वेंटी एशिया कप और दो बार विश्व कप में दोनों टीमों का आमना सामना हुआ था। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। भारतीय मानक समय को उन्नीस सौ सैंतालीस में अपनाया गया। भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में हुई। राज्यों के पुनर्गठन के बाद उन्नीस सौ छप्पन को त्रिपुरा केंद्र शासित प्रदेश बना। महाराष्ट्र के कोल्हापुर में उन्नीस सौ बासठ को शिवाजी विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। इंडियन ऑयल रिफाइनरी और इंडियन ऑयल कंपनी को उन्नीस सौ चौसठ में विलय करके इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन बनाई गई। साहित्यकार महाश्वेता देवी तथा पर्यावरणविद एम सी मेहता को उन्नीस सौ संतानवे में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्रदान किया गया। वाइस एडमिरल निर्मल कुमार वर्मा को दो हजार नौ में भारतीय नौसेना का प्रमुख नियुक्त किया गया। तत्कालीन वित्त मंत्री पी चिदम्बरम ने डी सुब्बाराव की भारतीय रिजर्व बैंक के बाईसवें गवर्नर के रूप में नियुक्ति की घोषणा दो हज़ार आठ में की। सर्वोच्च न्यायालय में जसवंत सिंह की किताब पर गुजरात में प्रतिबंध लगाए जाने के मामले में राज्य सरकार को दो हज़ार नौ में नोटिस दिया गया। भारतीय संगीतकार चेम्बई वैद्यनाथ भगवतार का जन्म अठारह सौ पंचानवे को हुआ था। प्रसिद्ध गौड़ीय वैष्णव गुरु तथा धर्म प्रचारक भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपाद का जन्म अठारह सौ छियानवे को हुआ था। जाने माने भूगोलवेत्ता लक्ष्मी नारायण उपाध्याय का जन्म उन्नीस सौ एक को हुआ था। भारतीय सिनेमा के खलनायक अभिनेता के एन सिंह का जन्म उन्नीस सौ आठ को हुआ था। भारतीय क्रिकेटर माधव मंत्री का जन्म उन्नीस सौ इक्कीस को हुआ था। मशहूर पटकथा लेखक, नाट्य निर्देशक, कवि और अभिनेता हबीब तनवीर का जन्म उन्नीस सौ तेईस को हुआ था। हिंदी के कवि और गजलकार दुष्यंत कुमार का जन्म उन्नीस सौ तैंतीस को हुआ था। भारत के राजनीतिज्ञों में से एक पी ए संगमा का जन्म उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था। मशहूर धारावाहिक अभिनेता राम कपूर का जन्म उन्नीस सौ तिहत्तर को हुआ था। सिखों के तीसरे गुरु गुरु अमरदास जी का निधन पंद्रह सौ चौहत्तर को हुआ था। आज के दिन को राष्ट्रीय पोषाहार दिवस और गुटनिरपेक्ष दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। वेलकम, आज हम बात करेंगे Indian cyber crime coordination centre के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचना वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी क्रम में आज हम बात करेंगे Indian cyber crime coordination centre के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि क्या आपको भी Indian cyber crime coordination centre के नाम से कोई मेल या ऐसा ही ऑर्डर मिला है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि ये ध्यान से ये नकली है। भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र ऐसी कोई सूचना नहीं भेज रहा है। आपका गूगल अकाउंट कितनी जगह है साइन इन, ऐसे करे चेक। हर एंड्रॉइड यूजर का अमूमन एक गूगल अकाउंट जरूर होता है, जिससे वह कंपनी की अलग अलग सर्विसेज का लाभ लेता है। कई बार काम के चलते पब्लिक कंप्यूटर या ऑफिस के लैपटॉप या डेस्कटॉप में गूगल अकाउंट को खोल लेते हैं और फिर उसे लॉग आउट करना भूल जाते हैं। ऐसा ही कुछ एंड्रॉइड ऐप्स के साथ होता है। हम गूगल अकाउंट की मदद लेकर लॉगिन तो कर लेते हैं, लेकिन उसे लॉग आउट करना या ऐप के अकाउंट को एक्सेस हटाना भूल जाते हैं। ऐसे में अकाउंट के साथ कोई भी छेड़छाड़ कर सकता है, लेकिन आप कुछ स्टेप्स को फॉलो करके ये जान सकते हैं कि आपका गूगल अकाउंट कितनी जगह साइन इन है।
इसके लिए आप सबसे पहले गूगल अकाउंट को खोलें या अपने फ़ोन के गूगल ऐप में आकर मैनेज अकाउंट पर क्लिक करें। इसके बाद सेटिंग एंड प्राइवेसी में आएँ और मैनेज ऑल डिवाइसेस पर क्लिक करें। यहाँ आपको वो सभी डिवाइस दिख जाएंगे जिसमें आपका गूगल अकाउंट खुला है। भारत की जीडीपी ग्रोथ सबसे तेज। आधिकारिक आंकड़ों के मुताबिक अप्रैल से जून की पहली तिमाही के दौरान इंडियन इकोनॉमी ने फाइनेंशियल ईयर की शानदार शुरुआत की है। भारत ने अप्रैल से जून की इकोनॉमी में सात दशमलव आठ परसेंट की दर से ग्रोथ दर्ज की है, जो कि दुनिया की किसी भी बड़ी अर्थव्यवस्था की तुलना में सबसे तेज ग्रोथ रेट है। आरबीआई के मुताबिक देश की इकोनॉमिक ग्रोथ चालू वित्त वर्ष की चारों तिमाहियों में आठ फीसदी, छह दशमलव पाँच फीसदी, छह फीसदी और पाँच दशमलव सात फीसदी रह सकती है। अगर हम बाकी बड़ी इकोनॉमी पर नजर डालें तो दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी अमेरिका ने जून तिमाही के दौरान दो दशमलव पाँच की दर से दर्ज की है। सूबे के एक हज़ार तीन सौ बारह सीबीएसई स्कूलों में खुलेंगे साइबर क्लब। सीबीएसई के द्वारा प्रदेश के एक हज़ार तीन सौ बारह स्कूलों में साइबर क्लब खोले जाने का निर्देश दिया गया है। बता दें कि स्कूलों में खुलने वाले इन साइबर क्लब का संचालन Indian cyber crime coordination centre के माध्यम से किया जाएगा। इसके लिए हर स्कूल के एक एक शिक्षक को केंद्र के माध्यम से साइबर विशेषज्ञ के तौर पर प्रशिक्षित किया जाएगा। इसके बाद ये सभी शिक्षक नोडल के तौर पर साइबर विशेषज्ञ के रूप में काम करेंगे। इस क्लब में स्कूल में मौजूद सभी छात्रों का पंजीयन होगा। इसके बाद कक्षावार सप्ताह में एक या दो दिन साइबर सुरक्षा की कक्षाएं आयोजित की जाएंगी, जिसमें छात्रों को साइबर अपराध से बचने और सुरक्षित रहने की जानकारी दी जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसके लिए सभी स्कूलों को सीबीएसई के द्वारा एक महीने का समय दिया गया है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar Police, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में कहाँ के राज्य सरकार द्वारा हर जिले में साइबर क्राइम स्टेशन की स्थापना की जाएगी? Option A Bihar, option B Uttar Pradesh, option C Madhya Pradesh, option D Orissa. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। अगला सवाल, हाल ही में कहाँ की राज्य सरकार ने सरकारी नौकरियों में महिलाओं के लिए आरक्षण बढ़ाकर पैंतीस प्रतिशत कर दिया है? Option A Madhya Pradesh, option B Himachal Pradesh, option C Uttarakhand, option D Bihar. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। अगला सवाल, हाल ही में किस शहर ने air quality early warning system अपनाया है? Option A Bangalore, option B Mumbai, option C Kolkata, option D Delhi. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी कोलकाता। अगला सवाल, अशोक का लघु शिलालेख एक प्राप्त हुआ है। ऑप्शन ए सासाराम से, ऑप्शन ए सहसराम से, ऑप्शन बी केसरिया से, ऑप्शन सी रामपुरवा से, ऑप्शन डी vaishali से।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए सासाराम से। अगला सवाल, बिहार के भौगोलिक क्षेत्र की चर्चा सबसे पहले किस साहित्य में मिलती है? Option A Atharvaveda, option B Samaveda, option C Shatapatha Brahmana, option D Vayu Purana. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी शतपथ ब्राह्मण। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है संतोष कुमार चौरसिया, उमेश ऋषिदेव, एस दिनेश, बाबूलाल मरांडी, धनंजय कुमार, मोहम्मद फहीम, अनवर करीम खान, उदय कुमार पासवान, मुन्ना कुमार, राजकिशोर महतो, अतीक खान, एच के शर्मा, रूपेश कुमार, प्रहलाद कुमार, प्रयाग सिंह, नौशद अंसारी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार इंडिया गठबंधन की तीसरी बैठक से एनडीए पर क्या असर होगा? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।